आप लोगों ने हाल ही में अगर UPPCS prelims 2020 दिया है तो उसमें आप लोगों ने देखा होगा कि एक आपका रामसर स्थलों से संबंधित एक क्वेश्चन आया हुआ था। और UPPCS की बात ही मत करिए, आप लोग सिविल सर्विस उठाकर देख लीजिए, ias के प्रीलिम्स क्वेश्चंस या अन्य एग्जाम के किसी भी के आपके क्वेश्चंस पेपर उठा के देखिए, उसमें आपको पता चल जाएगा कि रामसर स्थलों से क्वेश्चंस हमेशा पूछे जाते हैं। ठीक है, तो याद रखिए पहले आपके 27 थे, लेकिन आपने देखा है फिर उसके बाद 10 नए जोड़े गए थे, तो हो गए थे कितने, 37। और अभी ये आसन कंजरवेशन रिजर्व जोड़कर 38 है। कौन से नंबर का? 38। यानी कि अभी आप इसको मिलाकर आपके 38 भारत के रामसर स्थलों की सूची हो चुकी है। ठीक है, इससे पहले बता देता हूं एक सामान्य जानकारी के लिए कि 10 कौन कौन से जोड़े गए थे। तो इनमें 6 आपके उत्तर प्रदेश के थे, पंजाब के 3 थे और आपका महाराष्ट्र का 1 था। तो नांदूर मदमेश्वर ये आपका नासिक महाराष्ट्र का था। केशोपुर मियानी सामुदायिक रिजर्व ये गुरदासपुर पंजाब का था। ब्यास संरक्षण रिजर्व ये पंजाब का था। नांगल वन्यजीव अभ्यारण्य ये रूपनगर पंजाब का था। नवाबगंज पक्षी अभ्यारण्य ये उन्नाव उत्तर प्रदेश का था। पार्वती अर्गा पक्षी अभ्यारण्य ये गोंडा उत्तर प्रदेश का था। समान पक्षी अभ्यारण्य ये मैनपुरी उत्तर प्रदेश का था। समसपुर पक्षी अभ्यारण्य ये रायबरेली उत्तर प्रदेश में था। सांडी पक्षी अभ्यारण्य ये हरदोई उत्तर प्रदेश में। सर सई नवर झील ये इटावा उत्तर प्रदेश की। इस बार का आपका आसन कंजरवेशन रिजर्व है। आसन संरक्षण रिजर्व रामसर कन्वेंशन से मान्यता प्राप्त करने वाला उत्तराखंड का पहला आर्द्रभूमि स्थल बन गया है। तो याद रखिए उत्तराखंड का ये पहला है और भारत का कौन से नंबर का है? 38वां। एक बार मैप्स में इसकी स्थिति देख लीजिए आप लोग। ये है हमारा प्यारा भारत एशिया में। इसमें आप जाएंगे तो उत्तराखंड, चलिए पहले ये है आपका उत्तराखंड। तो उत्तराखंड में आप देहरादून में देखेंगे इसे, ये है आपका आसियान कंजर्वेशन रिसोर्ट या जो भी कहना हो आपको। ठीक है, तो यहाँ है आपका। संयुक्त राष्ट्र पर्यावरण कार्यक्रम के तहत कार्य करने वाली अंतर्राष्ट्रीय संस्था कन्वेंशन ऑफ माइग्रेटरी स्पीसीज की ओर नए वेटलैंड का प्रस्ताव मांगा गया था। इसी क्रम में उत्तराखंड वन विभाग ने देहरादून जिले में स्थित आसन कंजरवेशन रिजर्व का प्रस्ताव CMS को भेजा था। याद रखिए उत्तराखंड के देहरादून स्थित कंजर्वेशन रिजर्व आसन वेटलैंड को रामसर साइट में शामिल कर लिया गया है। इसी के साथ देश में रामसर साइटों की संख्या बढ़कर हो गई 38। कितनी? 38। इसी के साथ भारत दक्षिण एशिया में सबसे ज्यादा रामसर साइट वाला देश बन गया है। कहाँ? दक्षिण एशिया में। आसन कंजर्वेशन रिजर्व के बारे में कुछ जानकारी इकट्ठी कर लीजिए, क्योंकि इससे डायरेक्ट क्वेश्चंस भी बन सकता है।
उत्तराखंड में प्रवासी की एस गाय माने जाने वाले आसन कंजरवेशन रिजर्व को 14 अगस्त 2005 को तत्कालीन राष्ट्रपति एपीजे अब्दुल कलाम द्वारा देश को समर्पित किया गया था। यहाँ अक्टूबर में प्रवासी परिंदों का आगमन होता है और ये मार्च आखिरी तक डेरा डाले रहते हैं, जहां मध्य एशिया समेत चीन, रूस आदि इलाकों से पक्षी यहाँ प्रवास कर पर पहुंचते हैं। ठीक है, कहाँ? आपके जो आसन कंजरवेशन रिजर्व है। मिसाइल मैन जो आपके डॉक्टर एपीजे अब्दुल कलाम साहब थे, इनके द्वारा इसे देश को समर्पित किया गया था। कब? 14 अगस्त 2005 की बात है। आसन वेटलैंड सुरखाव पक्षी, जिसे रूडी सेल्डक भी कहा जाता है, का पसंदीदा स्थल भी है। रामसर कन्वेंशन के बारे में बात करूं तो 2 फरवरी 1971 को ईरान के रामसर में अंतर्राष्ट्रीय महत्व की आर्द्रभूमि पर रामसर कन्वेंशन को अपनाया गया था। भारत भी रामसर कन्वेंशन का एक हस्ताक्षरकर्ता देश है। इस तरह से भी पूछ सकता है कि आपका कि भारत इसका हस्ताक्षरकर्ता देश है या नहीं है, तो याद रखिए भारत भी है इसमें जुड़ा हुआ है। और 1971 में याद रखिए ईरान के रामसर में अंतर्राष्ट्रीय महत्व के आर्द्रभूमि पर रामसर कन्वेंशन हुआ था, उसी के नाम पर एक तरह से रामसर कन्वेंशन भी कहा जाता है। आर्द्रभूमि की बात करें, क्या होती है आर्द्रभूमि आखिर? आर्द्रभूमि ऐसी भूमि को कहते हैं आप लोग जिसमें या तो स्थायी रूप से या फिर मौसमी तौर पर पानी भरा रहता है और यह एक अलग प्रकार की परिस्थिति की बन जाती है। इसमें आप बाढ़ वाले मैदान देखेंगे, दलदल, मछली के तालाब, ज्वार की दलदल, मानव निर्मित आर्द्रभूमियां शामिल है इसमें। आर्द्रभूमि में सर्वाधिक उत्पादकता होने के कारण इनका सामाजिक, आर्थिक व पारिस्थितिकी महत्व अत्यधिक है। ये प्राकृतिक जैव विविधता के अस्तित्व के लिए महत्वपूर्ण है। ये पक्षियां और जानवरों की विलुप्त प्राय और दुर्लभ प्रजातियों, देशज पौधों और कीड़ों को उपयुक्त आवास उपलब्ध कराती हैं। यानी कि ये आर्द्रभूमियां इन सभी के लिए, जैसे चाहे आपका कोई जानवर हो गया, पक्षी हो गया, या कोई दुर्लभ प्रजाति हो गई, कोई पौधा हो गया, कोई कीट हो गया, इनके लिए एक तरह से सुरक्षित आवास उपलब्ध कराती है। भारत में आर्द्रभूमि संरक्षण कार्यक्रम की बात करें तो सरकार ने 1986 के दौरान संबंधित राज्य सरकारों के सहयोग से अंतरराष्ट्रीय आर्द्रभूमि संरक्षण कार्यक्रम शुरू किया था। कब? 1986 में। इसके साथ ही राष्ट्रीय झील संरक्षण योजना भी लाई गई। बाद में दोहराव से बचने के लिए राष्ट्रीय झील संरक्षण योजना और राष्ट्रीय आर्द्रभूमि संरक्षण कार्यक्रम का विलय करके राष्ट्रीय जलीय पारिस्थितिक तंत्र संरक्षण योजना को लाया गया। भारत में वेटलैंड संरक्षण के लिए कुछ मुख्य कानून भी हैं। कौन कौन से हैं ये आप देखेंगे।
भारतीय मत्स्य अधिनियम 1857, भारतीय वन अधिनियम 1927, वन्य जीवन संरक्षण अधिनियम 1972, जल संरक्षण एवं प्रदूषण नियंत्रण अधिनियम 1974, समुद्रीय क्षेत्र अधिनियम 1976, जल संरक्षण एवं प्रदूषण नियंत्रण अधिनियम 1977, वन्य संरक्षण अधिनियम 1980, पर्यावरण संरक्षण अधिनियम 1986, तटीय क्षेत्र विनियमन अधिसूचना 1991, वन्य जीवन संरक्षण संशोधन अधिनियम 1991, जैविक विविधता अधिनियम या जैव विविधता अधिनियम 2002। ये क्या होता है कि कई बार आपका प्रॉब्लम्स में क्रम से लगाने के लिए भी आ जाते हैं कि सबसे पहले कौन आया हुआ है, सबसे बाद में कौन आया हुआ है। इसीलिए तो मैं बोलता हूँ कि आप लोग कम से कम 5 से 7 साल के क्वेश्चन पेपर उठा के देख लीजिए। UPPCS, MPPSC और सिविल सर्विस के तो मैं कंप्लीट करवा चुका हूँ आपके 7-8 साल के कम से कम। तो आप लोग देखते रहिए, उससे क्या रहता है कि एक अंदाजा लग जाता है कि कहाँ से कितने क्वेश्चंस पूछने की संभावना है। ठीक है, एक कॉमन, तो इसे भी आप लोग याद रखिए। अब आपके कुल 38 हो चुके हैं अभी।